प्रदेश की राजधानी Lucknow से महज कुछ ही दूरी पर स्थित रहीमाबाद, जहां एक युवक जो IAS बनना चाहता था, देश की सेवा करना चाहता था, आशीष कुमार, जिसने सुसाइड कर लिया। और सुसाइड तब किया जब उसे पुलिस से प्रताड़ना मिली, यानी कि पुलिस के द्वारा प्रताड़ित किया गया। और सुसाइड नोट हम आपको दिखाएं कि किस तरीके से वो देखिए IAS की तैयारी करता था, भारत की राज व्यवस्था, इस तरीके की किताब, भारत का प्राचीन इतिहास, और इसी तरीके के IAS, IAS की तैयारी करता था। चूँकि वह देश की सेवा करना चाहता था, एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर बनना चाहता था, IAS बनना चाहता था और इस सिस्टम को सुधारना चाहता था। लेकिन सिस्टम ने उसके साथ ऐसा किया कि वो सिस्टम को तो नहीं सुधार पाया और IAS बनने नहीं बन पाया, लेकिन सिस्टम ने उसे इस तरीके से कर दिया मजबूर कि उसे सुसाइड करना पड़ा। उनकी माँ मौजूद है, ये बताइए कितनी पढ़ाई वो करता था दिन भर में, IAS क्या बनना चाहता था?
बेटा हमारा IAS बनना चाहता था, ऑनलाइन पढ़ाई करता था भैया हमारा टैबलेट से, और वहाँ Lucknow में भी रहता था, वहाँ भी पढ़ता था।
अच्छा,
जब यहाँ आ जाता था तब यहाँ भी पढ़ता था। Lucknow में भी मेरा एक छोटा मोटा घर है, वहाँ एक लड़का पढ़ता है। जब से इनके पे मुकदमा हो गया तब से ये यहाँ आ गए, तब से यहाँ आ गए।
अच्छा, अच्छा। पढ़ाई करके क्या बनना चाहता था, क्या ख्वाब थे उसके, क्या आगे
ख्वाब थे कि हम नौकरी करेंगे, हम बिजनेस नहीं करेंगे, हम IAS बनेंगे, एक बहुत बड़ा अच्छा अधिकारी बनेंगे, सबकी सेवा करेंगे, अपनी माँ की सेवा करेंगे, अपने भाइयों का वो
क्या रखें?
ख्याल रखेंगे।
उनके पिता मौजूद नहीं है, क्या वो
पिता भी बारह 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 बीस को पिता एक्सपायर हो गए थे और इक्कीस में बाबा एक्सपायर हो गए थे। उसके बाद में हमारे बच्चों पे फर्जी मुकदमा कर दिया गया। बस उसी सदमे में बच्चा हमारा नहीं उभर पढ़ पाया, नहीं उभर पाया। मैं एक विधवा औरत होते हुए अपने बच्चे को पढ़ाया भाई से मैंने सब सारी ऑनलाइन फीस भरी है भैया, हमारे बड़े भैया के खाते से सारी फीस कटी है।
कितना आपको अब दुख लग रहा है कि इतनी मेहनत की, इतना पढ़ाई कराओ, एक अच्छा, एक अच्छा ऑफिसर बन सकता था वो।
बहुत बहुत अच्छा बढ़िया हमारा भैया दिमागी था, एक दिमागी एक ज्ञानी था, एक ज्ञानी, एक महाज्ञानी था हमारा बच्चा, लेकिन उसका दिमाग भ्रष्ट हो गया बस कि हमारी कहीं नहीं सुनी गई, मेरी माँ क्या करेगी, मैं इसलिए उसने गलत कदम उठा दिया। लेकिन घर में हम होते तो भैया ऐसा ना कर पाते। हम घर में नहीं थे, हमको घर से हटा दिया। माँ खेत चली जाओ, थोड़ा काम है देख लो, आज हम नहीं जाएंगे। भैया हमको भेज दिया खेत और भाई को भी भेज दिया। अकेले घर में रह गए, बूढ़ी दादी थी और उनकी बुआ।
परिवार में एक छोटा भाई है और एक बड़ा भाई। आशीष के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी थी और वो IAS की तैयारी करना चाहता था, कर भी रहा था लगातार, ऑनलाइन क्लासेस के जरिए पढ़ाई करता था और देश के लिए, प्रदेश के लिए कुछ करना चाहता था। शायद वो सिस्टम को सुधारने की बात करता था कि सिस्टम को सुधारेगा, लेकिन सिस्टम ने जिस तरीके से उसके साथ व्यवहार किया, या कह सकते हैं पुलिस ने जिस तरीके से प्रताड़ित किया कि उसने मौत को गले लगा लिया और सुसाइड कर लिया। अब पूरा परिवार इस समय गमगीन है और मांग करता है कि उन दोषी पुलिसकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई हो जिन्होंने फर्जी मुकदमे में उसको फंसाया और प्रताड़ित किया। रहीमाबाद से कैमरा पर्सन संजय सिंह के साथ आशीष श्रीवास्तव, आज तक।